हेलो क्लास, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल Mains PreP CGPSC में। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है lok prashasan का, वो क्या है? प्रशासनिक सुधार, सुशासन, नौकरशाही, जिला प्रशासन, प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत। ओके, तो अपन इन टॉपिक्स को आज कवर करेंगे। ओके, तो पहला अपन स्टार्ट करेंगे प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत। ओके, तो ये क्या है? तो प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत क्या है, इसके लिए पहले अपन देखेंगे कि प्राकृतिक विधि क्या होती है, नेचुरल लॉ। ठीक है, तो ये क्या होते हैं? वे कानून जो स्वयं प्रकृति ने निर्मित किए हैं। ठीक है, तो ये उन देशों में प्रयोग किया जाता है जहाँ संविधान की सर्वोच्चता होता है। ओके, मतलब कि जहाँ क्या होता है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है, तो वो सुप्रीमेसी, तो कॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीमेसी जहाँ होगा, साथ ही साथ जुडिशियल सुप्रीमेसी, न्यायपालिका की सर्वोच्चता। तो जिन देशों में संविधान की सर्वोच्चता एवं न्यायपालिका की सर्वोच्चता के सिद्धांत लागू होते हैं, वहाँ प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत भी लागू होते हैं। ओके, तो ये क्या है, इसके तहत क्या है, अगर संसद ने कोई ऐसा कानून बना दिया जो प्रकृति द्वारा बनाया गया कानून है, नागरिकों के मूल अधिकारों के खिलाफ है, ठीक है, नैतिक औचित्य के खिलाफ है, ठीक है, तो न्यायालय ऐसे संसद द्वारा बनाए गए कानून को निरस्त कर देता है। ओके, तो ये प्राकृतिक विधि कहलाती है। ओके, तो अब अपन देखेंगे कि प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत क्या कहता है। ओके, तो ये क्या है प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत, ये क्या है, एक न्याय संबंधी दर्शन है। तो ये क्या है कि कुछ विधिक मामलों में न्यायपूर्ण एवं दोष रहित प्रक्रिया निर्धारित करने एवं अपनाने के लिए उपयोग में लाई जाती है। ओके, तो ये क्या है प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत। तो इसमें कुछ बातें सम्मिलित हैं, तो ये देख लेते हैं अपन क्या क्या है। तो पहला क्या है इसमें, कोई भी व्यक्ति अपने ही मामले में निर्णायक या न्यायाधीश नहीं रहेगा। ओके, और सेकंड क्या है, किसी भी व्यक्ति को स्वयं अपने खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाना चाहिए। ओके, थर्ड, दूसरे पक्ष की दलील सुने बिना निर्णय नहीं दिया जाएगा। ओके, अभियुक्त को निर्णय से पूर्व अपना पक्ष रहने का रखने का अवसर जरूर मिलना चाहिए। और इसी के साथ साथ लास्ट क्या है इसमें, न्यायाधीश अपने व्यक्तिगत विचारों, आदर्शों एवं पूर्वाग्रहों से तटस्थ रहकर निर्णय दे। ओके, तो जो अभियुक्त है जिसके खिलाफ कोई मुकदमा चल रहा है, ओके, तो इसमें क्या है प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत में कि क्या है इसमें, कोई भी व्यक्ति अपने ही मामले में निर्णायक नहीं होगा। सेकंड क्या है, अपने खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा उसको, ठीक है। और जो इसमें क्या है, जो न्यायाधीश है वो दोनों पक्षों की दलील सुनेगा, उसके बाद ही निर्णय देगा। और इसके साथ ही क्या है, न्यायाधीश अपने विचार, जो आदर्श है एवं पूर्वाग्रहों, तो इस इन सबसे क्या है तटस्थ रहकर निर्णय देगा। ओके, और क्या है, अभियुक्त को निर्णय से पूर्व अपना पक्ष रहने का अवसर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है अपना प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत। तो इसी को ध्यान में रख के जो भारत की जो न्यायपालिका है तो वो क्या कहती है, जो हजार अपराधी भले छूट जाएं लेकिन एक भी निरपराध को सजा नहीं मिलना चाहिए। इसलिए क्या है, जो भारतीय न्याय व्यवस्था उसमें क्या है, कभी-कभी देरी हो जाती है और क्या है, धन अधिक खर्च हो जाता है, लेकिन इनका आदर्श क्या है कि एक भी निरपराध को सजा नहीं मिलनी चाहिए। ओके, तो ये प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत है। ओके, अब इसके बाद अपन स्टार्ट करेंगे प्रशासनिक जो सुधार, ठीक है, जो अपना नेक्स्ट टॉपिक है। तो ये क्या है, प्रशासन के संगठन में इस तरह सुधार करना कि कार्मिकों की कार्यकुशलता में वृद्धि हो, कार्यों में तीव्रता आए एवं ईमानदारी सुनिश्चित हो। ओके, तो प्रशासनिक सुधार का एक अर्थ यह भी है कि प्रशासन को नवीन आवश्यकताओं के अनुरूप पुनर्गठित किया जाए। ओके, और इसमें क्या है, परिस्थितियों के अनुरूप प्रशासनिक संरचना एवं प्रक्रिया में परिवर्तन और पुनर्गठन आवश्यक होता है, तभी उद्देश्यों को सुव्यवस्थित एवं निश्चित प्राप्ति संभव होती है। तो इस परिवर्तन एवं पुनर्गठन को ही प्रशासनिक सुधार कहा जाता है। ओके, इसको और भी क्या कह सकते हैं सिंपल शब्दों में कि ये क्या करता है, प्रशासनिक जो दोष है, प्रशासन में जो दोष है, कमियां हैं, उनका उन्मूलन करता है। वर्तमान प्रक्रिया जो चली आ रही है, ठीक है, तो उसका क्या है, सरलीकरण करता है एवं प्रशासनिक कार्यकुशलता को बढ़ाता है। ओके, तो भारत में इसकी क्यों आवश्यकता हुई एवं इसका क्या महत्व है? तो पहला क्या है, प्रशासनिक सुधार क्यों जरूरी है? तो औपनिवेशिक प्रवृत्तियों को दूर करने के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या है, जो स्वामी धारणा, मतलब जो प्रशासनिक अधिकारी होता है वो अपने आप को क्या है, स्वामी मानता है, तो ये सब चीज़ों को दूर करना, इसके लिए प्रशासनिक सुधार आवश्यक हो जाते हैं। और क्या है, इसमें प्रशासन को जनोन्मुखी, ठीक है, जनता के लिए कार्य करने वाला बनाना, ठीक है। सेकंड क्या है इसमें, लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा। ओके, तो भारत एक लोक कल्याणकारी राज्य है, तो इसमें क्या है, अपने बढ़े हुए विकास दायित्वों एवं उनको पूरा करने की प्रतिबद्धता के अनुरूप जो प्रशासन है उसका निर्माण करना। थर्ड क्या है इसमें, आर्थिक नियोजन के लिए, ठीक है, इकोनॉमिक प्लानिंग के लिए, तो इसके लिए भी प्रशासनिक सुधार जरूरी होते हैं। तो क्या है इसमें, नियोजन प्रणाली की सफलता के लिए प्रशासनिक दक्षता एवं कार्यकुशलता जरूरी है। ओके, तो अतः प्रशासन में सुधार किए जा रहे हैं। ओके, और इसके साथ साथ क्या है, फोर्थ पॉइंट इसमें नौकरशाही प्रवृत्तियों पर अंकुश रखने के लिए भी जरूरी है कि प्रशासन में सुधार किया जाए। तो भारत का प्रशासन में लाल फीताशाही, जो देरी होती है, ठीक है, जो सरकारी कामकाज है, भ्रष्टाचार, कठोर नियम प्रक्रिया, तो इन सब से क्या है, ये सब क्या है, नौकरशाही प्रवृत्तियों से ग्रस्त है। तो प्रशासन को इन कुप्रवृत्तियों से दूर करके ही क्या किया जा सकता है, जन कल्याण के सार्वजनिक उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सकता है। और इसके साथ साथ क्या है, प्रशासनिक सुधारों की आवश्यकता क्यों है कि सार्वजनिक जो धन है, ठीक है, जो पब्लिक जो धन है, ठीक है, तो इसके सदुपयोग किया जाए, ठीक है, इसके साथ ही साथ भ्रष्टाचार पर रोक लगे, ठीक है, आंतरिक एवं बाह्य नियंत्रण जरूरी है, ओके। तो ये क्या हो जाता है अपना प्रशासनिक सुधार की भारत में आवश्यकता एवं महत्व, ओके। तो किसके लिए क्या क्या जरूरी है इसमें, औपनिवेशिक औपनिवेशिक प्रवृत्तियों को दूर करना, ठीक है, जो स्वामी अपने आप को मानते आ रहे हैं तो उनको क्या है दूर करना और जनोन्मुखी बनाना प्रशासन को, और जो लोक कल्याणकारी राज्य बनाने में भागीदारी देना और इकोनॉमिक प्लानिंग के लिए जरूरी है, ओके। इसके साथ ही साथ क्या है, नौकरशाही प्रवृत्तियों पर अंकुश रखना, ठीक है, तो इसके लिए भी सार्वजनिक धन का सदुपयोग हो, भ्रष्टाचार पर रोक लगे, ओके। तो इन सभी चीज़ों के लिए क्या है जो प्रशासनिक सुधार आवश्यक होते हैं। अब देखेंगे कि भारत में प्रशासनिक सुधार के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं। तो स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार द्वारा समय-समय पर अनेक सुधारात्मक कदम उठाए गए हैं प्रशासन में सुधार करने के लिए, ठीक है। तो इसमें पहला क्या है, इसमें सचिवालय पुनर्गठन समिति का गठन किया गया था 1947 में। फिर 1948 में मितव्ययिता समिति बनाई गई थी। फिर 1949 में अयंगर समिति आई थी। फिर एडी गोरावाला आयोग आया था 1951 में। फिर उसके बाद एक ये जो महत्वपूर्ण है वो क्या है, सितंबर 1952 में क्या है, भारत में प्रशासनिक सुधारों पर विचार करने के लिए lok prashasan के प्रसिद्ध विद्वान जो एप्पल बी, ठीक है, तो वो भारत में उनकी नियुक्ति की गई और उनकी सिफारिशों पर ही ओ एंड एम की स्थापना 1954 में की गई। तो O N and O N M, ठीक है, तो ऑर्गेनाइजेशन एंड एम मैनेजमेंट, ठीक है, तो ये वाला जो किया गया था तो ये आगे अपन देखेंगे, ओके। और इसी के साथ जो अपना इंपॉर्टेंट वो क्या है, संथानम समिति आई थी 1962 में, ठीक है, तो इसी की सिफारिशों पर ही 1964 में केंद्रीय सतर्कता आयोग, तो इसका गठन किया गया था, केंद्रीय सतर्कता आयोग, ठीक है, सेंट्रल विजिलेंस कमेटी, ओके। तो सीवीसी की जो गठन किया गया था वो संथानम समिति की रिपोर्ट की सिफारिशों के आधार पर ही किया गया था। तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, भ्रष्टाचार जैसी समस्याओं के समाधान के लिए, ओके। अब इसमें प्रशासनिक सुधार आयोग 1966, तो ये क्या बोला था, लोकायुक्त की स्थापना इन्होंने अनुशंसा की थी। और इसके अलावा क्या है, सरकारिया आयोग आया था, ठीक है, 1983 में, तो ये क्या है, केंद्र राज्य संबंधों की समीक्षा की गई थी इसमें, ओके।
तो ये प्रशासनिक सुधार हेतु उठाए गए कदम थे भारत में। इसके साथ ही साथ क्या है, प्रशासनिक सुधार में अवरोध क्या क्या आता है, ठीक है। तो प्रशासनिक सुधार में अवरोध क्या है, पहला तो यही है कि राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी होती है। भारत में प्रशासनिक सुधार राजनीतिक दांव पेचों में उलझ कर रह जाता है, ठीक है। सेकंड क्या है, नौकरशाही का रोड़ा। तो इसमें क्या है, प्रशासनिक सुधार में नौकरशाही जो है, ठीक है, ब्यूरोक्रेसी, उन्हीं के अधिकार में कमी की जानी है, उन्हीं में सुधार किया जाना है, तो ये क्या है, उसमें रुचि नहीं लेते कि हमारी शक्तियाँ कम होंगी, ओके। तो ये भी क्या है, प्रशासनिक सुधार में अवरोध उत्पन्न करता है, ठीक है। थर्ड क्या है, इसमें क्रियान्वयन में कठिनाई, प्रशासनिक ढांचे के विस्तृत होने के कारण तथा अनेक प्रकार के नियम, प्रक्रिया एवं कार्य प्रणालियाँ हैं, ठीक है, तो इसी कारण क्रियान्वयन में कठिनाई आ जाती है। फोर्थ क्या है, आर्थिक कठिनाई, ठीक है। तो भारत में क्या है, बहुत सारी समस्याएं हैं। सामाजिक सेवा एवं विकास योजनाओं को अधिक धन खर्च करना है, ठीक है, तो इसलिए प्रशासनिक सुधारों को लागू करने के लिए आवश्यक धनराशि का अभाव हो जाता है। इसके अलावा क्या है, प्रशासन की अकार्यकुशलता, ठीक है, मानसिकता, कार्य प्रणाली भी एक प्रमुख बाधा बन जाती है, ठीक है। तो पहला क्या है इसमें, सरकार द्वारा स्वयं ही प्रशासनिक सुधारों से संबंधित समिति एवं आयोगों के सुझावों को गंभीरता से नहीं लिया जाता, ठीक है। तो जो सरकार विभिन्न कमेटियां बनाती है प्रशासनिक सुधार के लिए, तो वो जो बातें बोलते हैं, उनकी जो सिफारिशें हैं, उनको गंभीरता से लेती नहीं है। और क्या है, दूसरी तरफ सुधार लागू भी हो तो उनके मार्ग में बहुत सारी बाधाएं आ जाती है, ओके। तो ये सारी चीज़ें क्या है, प्रशासनिक सुधार में अवरोध उत्पन्न करती है, ओके। तो इसमें क्या क्या है, पहला राजनीतिक इच्छा शक्ति, ठीक है। सेकंड क्या है, नौकरशाही का रोड़ा उत्पन्न हो जाता है, क्रियान्वयन में कठिनाई और आर्थिक कठिनाई, ओके। तो ये सब प्रशासनिक सुधार में अवरोध उत्पन्न करते हैं। अब इसी के साथ अपन देखेंगे ओ एन एम तकनीक क्या है, ये टू मार्क्स में पूछ सकते हैं मेंस में, ओके। तो ओ एन एम क्या है, O for organisation, M for method, ठीक है। तो ये क्या है, ओ एन एम, इसका अर्थ है कि संगठन एवं प्रबंध, या फिर इसको क्या बोलते हैं, संगठन एवं प्रणाली, ठीक है। तो इसको एम फॉर मैनेजमेंट ले सकते हैं या एम फॉर प्रणाली ले सकते हैं। तो इसको जब संकुचित अर्थ में प्रणाली ही लिया जाता है अधिकांश देशों में, और व्यापक अर्थ में ये प्रबंध लिया जाता है ओ एन एम में, ठीक है। तो ये क्या है, ओ एन एम, इसका उद्देश्य क्या है, प्रशासन में सुधार करना, ठीक है, संगठन में सुधार करना इसका प्राथमिक मौलिक उद्देश्य है, ओके। एम का अर्थ प्रबंध लेने से यह व्यापक प्रणाली हो जाता है जिसमें प्रबंध की सभी गतिविधियों, ठीक है, तो प्रबंध की क्या क्या चीज़ें सम्मिलित होती है, नियोजन, ठीक है, प्लानिंग, संगठन, स्टाफिंग, समन्वय, निर्देशन आदि का अध्ययन एवं उनमें सुधार आ जाते हैं, ठीक है। तो प्रशासनिक कार्यकुशलता के लिए ओ एन एम तकनीक दिया जाता है, ओके। तो ये अपना प्रशासनिक सुधार से रिलेटेड अपना जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाता है। अब अपन देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक सुशासन, ठीक है, गुड गवर्नेंस। तो इसको इंग्लिश में गुड गवर्नेंस बोलते हैं। तो ये होता क्या है सुशासन, तो एक रिचर्ड जेफरीज करके अनुसार मतलब कि उन्होंने जो इसकी डेफिनेशन दी है, रिचर्ड जेफरीज ने गुड गवर्नेंस की क्या है, सुशासन ऐसा उद्देश्योन्मुख एवं विकासोन्मुख प्रशासन है जो जनता के जीवन स्तर में सुधार हेतु प्रतिबद्ध होता है। ठीक है, तो सुशासन क्या है? जवाबदेह राजनीतिक नेतृत्व, प्रखर नीति निर्माताओं एवं कार्यकुशल लोक सेवकों से संबंधित होता है। ओके, तो इसमें सुशासन में क्या होती है? जवाबदेही होनी चाहिए अच्छे से, राजनीतिक नेतृत्व, ठीक है, वो कुशलता से किया जाना चाहिए, प्रखर नीति निर्माता, ठीक है, और इसके साथ कार्यकुशल लोक सेवक, ठीक है, तो ये सभी जब समन्वित होकर कार्य करेंगे तो ये सुशासन कहलाएगा। ठीक है, तो ये क्या है? शासन शक्ति शासन शक्ति जो है नीतियों, योजनाओं, परियोजनाओं से संबंधित होता है, जिसका उद्देश्य क्या है? जीवन की परिस्थितियों को बेहतर बनाना। तो शासन तब सुशासन बन जाता है जब सरकार के निर्णय एवं कार्य लोगों की सहमति, वैधता एवं उत्तरदायित्व पर आधारित होते हैं। ओके, तो जो लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा है तो ये क्या है? यही सुशासन है। ओके, तो इसमें क्या है? सरकार जो जनता के साथ मिलकर एवं उनके लिए एवं लोगों की सहमति एवं वैधता एवं उत्तरदायित्व के अनुसार ही कार्य करे, ठीक है, तो ये गुड गवर्नेंस है। तो इसकी विशेषताएँ क्या है? सुशासन की विशेषताएँ, पहला क्या है इसमें? जन भागीदारी। ओके, जनता की भागीदारी होगी, कानून व्यवस्था, ठीक है, जो कानून व्यवस्था अच्छे से कार्य करेगा सुशासन में। लोक कल्याणकारी प्रशासन, जो प्रशासन है उसका मूल उद्देश्य क्या है? सार्वजनिक हित, तो इसको ध्यान में रखकर वो प्रशासन क्या करेगा? नीतियों का क्रियान्वयन करेगा। फोर्थ क्या है इसमें? चौथा पॉइंट, सुशासन की विशेषता में न्याय व तर्क आधारित निर्णय होंगे। ओके, भ्रष्टाचार मुक्त शासन होगा, सूचना की पहुंच एवं सूचना का अधिकार, आरटीआई, ठीक है, तो ये सुशासन में सम्मिलित होगा। इसी के साथ क्या है? शासन में स्त्री और पुरुष दोनों समान रूप से भागीदारी करेंगे, ठीक है, उन्हें समान माना जाएगा। इसी के साथ क्या है? लास्ट, मानवाधिकारों की रक्षा। ओके, तो इसमें मानव अधिकारों की रक्षा की जाएगी। तो ये सभी क्या है? सुशासन की विशेषताएं हैं। अब इसमें बाधाएं क्या आती है सुशासन में? ठीक है, तो भ्रष्टाचार सबसे बड़ी बाधा है सुशासन में। सेकंड क्या है? राजनीति का अपराधीकरण, ठीक है, तो इसमें क्या हो जाता है? जो राजनीतिक जो दल हैं तो वो क्या करते हैं? अपराधियों को भी क्या होता है, कई बार क्या बोलते हैं, लाभ प्राप्ति के लिए सत्ता में आने का अवसर दिया जाता है। तो इससे क्या होता है? राजनीति का अपराधीकरण होता है। और क्या है? सुशासन में बाधाएं, जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या जितनी वृद्धि होती जाएगी उसके अनुसार नीति निर्माण एवं उसके क्रियान्वयन में बाधाएं आती है, ठीक है। और क्या है? हिंसा की संस्कृति, जो दंगा होगा, आतंकवाद, नक्सली हिंसा, तो इन सभी चीज़ों से सुशासन में बाधाएं आती है, ठीक है। तो इनसे क्या होता है, जैसे कि आतंकवाद हो गया, नक्सली हिंसा, तो इससे क्या होता है, जो सार्वजनिक हित में जो योजनाएं नीति बनाई जाती है तो उसके क्रियान्वयन में क्या है, कठिनाई आ जाती है। ओके, अब इसके उपाय क्या है कि सुशासन के उपाय मतलब कि सुशासन को और बेहतर तरीके से लागू कैसे किया जा सकता है? तो इसमें पहला क्या है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण किया जाए तो पंचायती राज का विकेंद्रीकरण एवं सुदृढ़ीकरण, ठीक है? तो ये सुशासन के उपाय हैं, ठीक है? तो इसमें क्या है, पंचायती राज है तो ठीक है, जो गाँव स्तर तक क्या है, शासन का जो सत्ता का क्या है, विकेंद्रीकरण किया जाए, ठीक है? उन्हें आवश्यक शक्तियाँ एवं संसाधन प्रदान किया जाए, ठीक है, एवं उनका सुदृढ़ीकरण किया जाए। सेकंड क्या है इसमें, सुशासन के उपाय में लोगों की सहभागिता, ठीक है, नागरिक एवं प्रशासन में प्रभावशाली जुड़ाव होना चाहिए, ठीक है, जो लोग हैं और जो प्रशासन है उनमें जितना अच्छे से प्रभावशाली जुड़ाव रहेगा, ठीक है, लोगों की सहभागिता जितनी ज़्यादा होगी तो वो सुशासन के करीब ले जाएगी। थर्ड क्या है इसमें, जिला स्तर पर नियोजन को बढ़ावा देना, ओके। और इसी के साथ क्या है, चौथा पॉइंट, सामुदायिक एवं शैक्षिक संगठनों के बीच भागीदारी एवं परस्पर सहयोग को बढ़ावा देना, ठीक है। जो कम्युनिटीज़ है एवं जो स्वैच्छिक संगठन है तो इनके बीच क्या है, भागीदारी होना चाहिए और परस्पर सहयोग के साथ ये कार्य करें, ओके। तो ये सुशासन के करीब ले जाएगा। और क्या है, बेहतर नागरिक सुविधाओं को सुलभ करवाने ई शासन को बढ़ावा, ठीक है। तो ई शासन से क्या है, पारदर्शिता आती है और जो नागरिक सुविधा है वो घर बैठे प्राप्त होती है, ठीक है। तो ये ई शासन को बढ़ावा देना जरूरी है सुशासन के लिए। विभिन्न प्रकार की जो सेवाएँ हैं जो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से क्या है, व्यक्ति को सुलभ होने चाहिए, ठीक है। तो सरकारी जो कामकाज है वो भी क्या है, कुशलतापूर्वक अच्छे से हो पाएगा, ठीक है। और क्या इसमें सरकार के कार्यों में खुलापन एवं पारदर्शिता होनी चाहिए, ठीक है। तो सरकार जो भी कार्य करता है तो उसके आंकड़े जारी करे, ठीक है, और जो भी उससे संबंधित चीज़ें हैं उसको पारदर्शिता लाए, ठीक है। तो ये सब क्या है, सुशासन के करीब लेके जाएँगे। जवाबदेह एवं उत्तरदायी प्रशासन, ओके। तो जो प्रशासन है उसको क्या है, जवाबदेह बनाया जाए एवं उत्तरदायी, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छे से हो, ठीक है। तो ये सब सुशासन के उपाय हैं। और नेक्स्ट क्या है इसमें, पुलिस एवं न्यायपालिका में सुधार कर क्या किया जाता है, विधि के शासन को सुनिश्चित करना, ओके। जो विधि का शासन है अपन पहले पढ़े हैं, है ना, तो वो क्या है, कानून का शासन होना चाहिए, ठीक है। तो ये इसके लिए क्या जरूरी है, पुलिस एवं न्यायपालिका में सुधार किया जाना चाहिए, जो आवश्यक मतलब कि सुधार जरूरी है इन्हें किया जाना चाहिए। और क्या इसी के साथ जो गरीब हैं, दलित हैं, जनजाति हैं एवं महिला, ठीक है, तो इन सभी का सशक्तिकरण किया जाना चाहिए। और क्या है नेक्स्ट, इसमें भ्रष्टाचार दूर करने के लिए कदम उठाए जाने चाहिए। नेक्स्ट क्या है, धन या संसाधन लगाने पर जोर देने के बजाय लगाए जाने वाले धन के उपयोग एवं उपलब्धियों पर ध्यान देना चाहिए, ओके।
तो जो धन लगा है सरकार का धन, ठीक है, तो उसका जो क्या है अच्छे से क्रियान्वयन हो, तो इन सब चीज़ों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। ओके, और लास्ट का इसमें कानून एवं लोकतंत्र की मजबूती, ठीक है, कानून जितना प्रभावी रहेगा, लोकतंत्र जितना मजबूत रहेगा, तो वो सुशासन के करीब लेके जाएगा। सामाजिक सद्भाव, जो समाज है, ठीक है, समाज के व्यक्ति हैं वो सद्भाव के साथ रहें। आतंकवाद एवं नक्सली हिंसा से मुक्ति हो, ठीक है, तो इसके लिए प्रभावी कदम उठाया जाए। एवं शांति एवं व्यवस्था, ठीक है, पीस एंड ऑर्डर मेंटेन रहे, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें क्या है, सुशासन के उपाय हैं, ठीक है, तो इन सारी चीज़ों से सुशासन को लाया जा सकता है। ओके, जो प्रशासन है उसको प्रभावी बनाया जा सकता है। ओके, तो ये अपना सुशासन हो गया। अब जो अपना नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है, जिला प्रशासन। ओके, तो जिला प्रशासन क्या है, ये राज्य शासन के उद्देश्यों की प्राप्ति की व्यवहारिक क्रियान्वयन एजेंसी जिला प्रशासन होती है। ओके, तो जो राज्य शासन जो उद्देश्य बनाता है उसकी प्राप्ति जिला स्तर पर ही क्या किया जाता है, उसको संभव बनाया जाता है। तो इसमें क्या होता है, जिला प्रशासन में जिले में सरकार के कार्यों को समन्वित रूप से संपर्क संपन्न कराना ही क्या है, जिला प्रशासन है। ओके, वस्तुतः जिला प्रशासनिक कार्यों के लिए भौगोलिक या क्षेत्रीय इकाई होता है। ओके, जो भी प्रशासनिक कार्य किया जाना है, ठीक है, तो उसके लिए भौगोलिक और क्षेत्रीय इकाई जिला होता है। ओके, तो एस एस खेरा करके एक विद्वान है, ठीक है, उन्होंने क्या डेफिनेशन दी जिला प्रशासन के लिए? तो जिला प्रशासन क्या है, मतलब कि जिला प्रशासन जिला के अंतर्गत सार्वजनिक कार्यों का समस्त प्रबंध है। ओके, जिला प्रशासन लोक प्रशासन का वह भाग है जो जिले की भौगोलिक सीमाओं के भीतर काम करता है। ओके, तो ये उन्होंने डिफिनेशन दी है। तो अपने को मेंस में टू मार्क्स का क्वेश्चन आ गया, ठीक है, जिला प्रशासन क्या है, तो ये अपन एस एस खेरा वाली डिफिनेशन दे सकते हैं। ओके, जिला प्रशासन जिला के अंतर्गत सार्वजनिक कार्यों का समस्त प्रबंध है। जिला प्रशासन लोक प्रशासन का वह भाग है जो जिले की भौगोलिक सीमाओं के भीतर काम करता है। ओके, तो क्या है ये जिला प्रशासनिक कार्यों के लिए भौगोलिक या क्षेत्रीय इकाई होता है। ओके, अब अपन समझेंगे कि इसकी अवधारणा क्या है जिला प्रशासन की, ठीक है। तो इसका जैसे इतिहास अपन देखें तो क्या है, स्वतंत्रता के बाद क्या है, विकास की पंचायती अवधारणा के साथ राज्य स्तरीय प्रत्येक विभाग का क्षेत्रीय कार्यालय जिला स्तर पर पृथक से स्थापित हुआ। ओके, इन सब का अपना संगठन जिले के भीतर तहसील, विकास खंड, ग्राम स्तर पर फैला होता है। ये सब मिलकर ही जिला प्रशासन के संगठन की अवधारणा को पूरा करते हैं। ओके, जिला स्तर पर अनेक अधिकारी होते हैं, ठीक है, जैसे कि जिला कलेक्टर हो गया, जिला पुलिस अधीक्षक, ठीक है, जिला महिला एवं बाल विकास अधिकारी, जिला रोजगार अधिकारी, कार्यपालन यंत्री, ठीक है। तो ये सभी जिले के अंतर्गत विभिन्न अधिकारी होते हैं, तो ये सभी जिला के प्रशासन को संभालते हैं, ओके। तो इस प्रकार जिला प्रशासन वह क्षेत्रीय इकाई है जहां राज्य शासन के सभी कार्यों को क्षेत्रीय रूप में एकीकृत किया जाता है, ओके। तो जिला प्रशासन क्षेत्रीय इकाई है जहां राज्य के जो सभी कार्य हैं उसको क्षेत्रीय रूप में एकीकृत किया जाता है। विभिन्न प्रकार के जो कार्य हैं प्रशासन के, उनको जिले के अंतर्गत एकीकृत किया जाता है, ओके। यहाँ राज्य की नीतियों का वास्तविक क्रियान्वयन होता है, ओके। जिला प्रशासन की वर्तमान संकल्पना में कानून व्यवस्था से संबंधित अधिकारियों के साथ विकास प्रशासन से संबंधित सभी अधिकारी शामिल होते हैं, ओके। तो जो विकास प्रशासन है, जिसमें क्या है, प्रशासन का मूल उद्देश्य विकास से संबंधित गतिविधियों को संचालित करना, तो इनसे संबंधित सभी अधिकारी शामिल होते हैं, ओके। अब अपन देखेंगे कि जिला प्रशासन में कलेक्टर की क्या भूमिका होती है, ओके। जो जिलाधीश है उसकी जिला प्रशासन में क्या भूमिका है, तो अपन इसका इतिहास जैसे देख सकते हैं कलेक्टर, ठीक है। तो इसका पद ब्रिटिश शासन की देन है। इस पद की स्थापना कब हुई थी? 1772 में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में वारेन हेस्टिंग्स द्वारा की गई थी, ओके। तो वारेन हेस्टिंग ने 1772 में जिला कलेक्टर का पद बनाया था, ओके। तो वर्तमान में क्या होता है, आईएएस संवर्ग से कलेक्टर पद पर नियुक्ति की जाती है, ठीक है, जिला प्रशासन के अंतर्गत कलेक्टर की। तो अब इसके कार्य क्या हैं वो देख लेते हैं। तो कलेक्टर के बहुत सारे कार्य होते हैं, ठीक है। तो जैसे कि प्रशासनिक अधिकारी के रूप में इसका क्या कार्य है, तो इसका क्या कार्य है प्रशासनिक अधिकारी के रूप में, तो राजस्व अधिकारियों पर नियंत्रण रखना, राज्य शासन के समस्त विभागों के जिला अधिकारियों पर नियंत्रण रखना, और क्या है, जिले का प्रमुख शिष्टाचार अधिकारी होता है ये, और क्या है, जिले के अंतर्गत भारतीय सेना के विभिन्न आवश्यकताओं के अनुरूप सहयोग प्रदान करना। तो ये क्या है, प्रशासनिक अधिकारी के रूप में कलेक्टर की भूमिका, ओके। सेकंड क्या है, कलेक्टर के रूप में, ठीक है। तो इसका काम क्या है, मेन काम भू राजस्व संहिता के तहत विभिन्न भूमि विवाद, ठीक है, जो मांग है, भू अर्जन आदि प्रकरणों का निराकरण करना, ओके। सेकंड पॉइंट क्या है, कलेक्टर के रूप में भू राजस्व का संग्रह करना, जमींदारी उन्मूलन, तकाबी ऋण वितरण एवं वसूली, कोषालय निरीक्षण, ओके। तो ये सब इसका कलेक्टर के रूप में कार्य है। लास्ट क्या है इसमें, प्राकृतिक आपदा एवं अन्य आपदाओं में सहायता एवं राहत कार्यों का संचालन करना, ओके। तो ये आपदा निवारक के रूप में कलेक्टर की भूमिका हो जाती है कि जो प्राकृतिक आपदा है एवं अन्य आपदाओं में सहायता प्रदान करना, ठीक है। जो भी जिले के अंतर्गत उसके संसाधन है उसकी पहुंच मतलब कि जो प्रभावित लोग हैं उन तक पहुंचाना, ठीक है, एवं राहत कार्यों का संचालन करना, ओके, मिटिगेशन कार्य। तो ये सब चीज़ क्या है, कलेक्टर का आपदा निवारक के रूप में भूमिका हो जाता है। इसी के साथ क्या है, थर्ड जिला दंडाधिकारी के रूप में।
ओके, तो क्या है, जिले में शांति एवं व्यवस्था बनाए रखना, ओके, पीस एंड ऑर्डर बनाए रखना जिले के अंतर्गत। सेकंड क्या है, पुलिस के कार्यों का निरीक्षण, निर्देशन एवं नियंत्रण करना, जेल का नियंत्रण निरीक्षण करना, और क्या इसमें शासन को वार्षिक आपराधिक प्रतिवेदन प्रस्तुत करना, प्रेस कानून लागू करना, और क्या है, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, दंड प्रक्रिया संहिता आदि का पालन करना। ओके, तो ये जिला दंडाधिकारी के रूप में जिलाधीश की भूमिका है। ओके, नेक्स्ट क्या है इसमें, जिला विकास अधिकारी के रूप में जो जिलाधीश है, कलेक्टर, उसकी क्या भूमिका है, तो इसका क्या है, विभिन्न विकास कार्यों का जो समन्वय करेगा, ठीक है, और क्या है, पंचायती राज अधिनियम का पालन कराना। ओके, और क्या है पांचवा, जिला निर्वाचन अधिकारी के रूप में जो चुनाव वगैरह होता है तो उस समय जो जिलाधीश की क्या भूमिका होती है, ठीक है, तो ये क्या कार्य करता है, लोकसभा एवं विधानसभा चुनावों का संपादन करेगा जिले में। ओके, और क्या है, पंचायती राज संस्थाओं एवं नगरीय स्वशासन का निर्वाचन संपन्न कराएगा, ठीक है, जो पंचायती राज से संबंधित है और नगर पालिका से संबंधित जो चुनाव है वो जिले के अंतर्गत जो भी मामला आएगा चुनाव का तो वो उसका देखभाल करना, ठीक है, उसका कार्यों को संपन्न कराना, ठीक है। और इसके अलावा विभिन्न जो कार्य हैं वो क्या है इसके, जिला जनगणना अधिकारी के रूप में दस वर्षों में एक बार जनगणना करवाता है। ओके, जो जिलाधीश है जिले के अंतर्गत। और क्या इसमें विभिन्न अधिनियम जैसे कि आबकारी, विस्फोटक पदार्थ, आयुध, औद्योगिक, वन, सहकारिता, पंजी पंजीयन, रेंट कंट्रोल आदि का नियमन करना, तो ये जिलाधीश का कार्य है। ओके, तो अपने को जिला प्रशासन एवं जिलाधीश तो इसके कार्य हो गए होंगे, ठीक है। और तो फिर ये अपना कंप्लीट हो जाता है आज का टॉपिक, प्रशासनिक सुधार, सुशासन, नौकरशाही। ओके, तो फ्रेंड्स ये नौकरशाही जो है ये अपन पहले देख चुके थे जब अपन पढ़ रहे थे संगठन के सिद्धांत, उपागम, संरचना, तो उसमें जो उपागम था उसमें अपन नौकरशाही देख चुके हैं। ओके, आप पिछले क्लास में जाके देख सकते हैं चीज़ों को। ओके, तो ये अपना जो टॉपिक था प्रशासनिक सुधार, सुशासन, नौकरशाही, जिला प्रशासन, प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत, तो ये कंप्लीट होता है। इसमें जो दोस्तों सुशासन है इसमें फोर्टी मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, तो जिला प्रशासन और जिला प्रशासन में कलेक्टर की भूमिका, तो जिला प्रशासन में कलेक्टर की भूमिका संबंधित भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ओके, तो ये प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत ये आपको फोर मार्क्स एट मार्क्स में पूछ सकता है। ओके, तो आपको ये टॉपिक्स अच्छे से आ, मतलब कि तैयार करने हैं। ओके, तो ये क्लास यहीं पे कंप्लीट होता है। Okay, thank you friends.